Dear students, in this uh, lecture we will discuss about the corrosion protection by electrochemical method. Electrochemical method से कैसे हम कोरोजन से अपने मेटल को प्रोटेक्ट कर सकते हैं उसके बारे में हम इसमें डिटेल्ड पढ़ेंगे। इससे पहले लेक्चर में आपको मैंने सारी मेथड्स बता दी हैं कि कोरोजन से हम मेटल को कैसे रोक सकते हैं। उसमें स्पेशली मैंने ये दो मेथड लिए हैं जिन मेथड्स को डिस्क्राइब आपको मैं और अच्छी तरीके से करूं, जो इलेक्ट्रोकेमिकल मेथड है उसके थ्रू हम कैसे कोरोजन से मेटल को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। ओके, ये जो कोरोजन प्रोटेक्शन मेथड है, इस मेथड में हम दो तरीके का प्रोटेक्शन यूज कर सकते हैं, Cathodic protection and anodic protection. इसकी जानकारी मैं आपको इससे पहले वाले वीडियो में दे चुकी हूं, उसकी विस्तृत जानकारी मैंने आपको नहीं दी थी, डिटेल्ड वो शॉर्ट में आपको, ताकि आपको कहीं प्रोटेक्शन के मेथड्स लिखने को आए तो आप सारे प्रोटेक्शन के मेथड्स एक साथ लिख सकें। यहाँ पर हम केवल इलेक्ट्रोकेमिकल मेथड को डिटेल में डिस्कस करने जा रहे हैं और ये जो इलेक्ट्रोकेमिकल मेथड है ये दो तरीके से इसको अप्लाई किया जा सकता है। तो एक तो है हम Anodic Protection करें और दूसरा जो मेथड है वो है Cathodic Protection. तो इसमें सबसे पहले हम जो मेथड लेंगे वो है Cathodic Protection. कैसे हम कैथोड को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। देखिए, Cathodic Protection के दो मेथड ऑलरेडी आपको बताए थे। एक में तो हमने मेटल कोटिंग करी थी, वो भी Cathodic Protection, और दूसरे में हमने Sacrificial Anode यूज किया था। अब यहां पर जो इलेक्ट्रोकेमिकल मेथड जो होगा, कोटिंग कोटिंग जो है वो तो हम डिप करके कर सकते हैं, गैल्वेनाइजिंग प्रोसेस से कर सकते हैं, लेकिन कोटिंग हम तब पर कर पाएंगे जहां पर हम वो जो मेटल है वो छोटा है या वो पहुंच तक है हमारी, हम उसको उस तक पहुंच सकते हैं तो हम उसको कर सकते हैं, उसके साइज छोटे हैं। लेकिन जहां हम उस तक नहीं पहुंच सकते, रिमोट एरियाज में, मीन्स बरीड है अंदर, बहुत अंदर गहरा जमीन में है, तो वहां तक तो हम उसमें पहुंच नहीं सकते हैं। और उस पर अगर हमने कोटिंग कर भी दी तो हो सकता है वो कोटिंग समय के साथ निकल जाए। तो अगर वो कोटिंग समय के साथ निकल गई तो फिर वो मेटल तो हमारे सामने है नहीं जिससे हम उसको फिर से कोटिंग करके बचा लें। तो हम क्या करें कि ऐसे तरीके के प्रोसेसेस में जहां पर जिस जो मेटल हमें प्रोटेक्ट करना है अगर वो बहुत अंदर बरीड है अर्थ में, तो उसको बार बार निकाल के उसके ऊपर कोटिंग करना ये पॉसिबल नहीं हो पाता है।
इसलिए हम क्या करें, उसके लिए हम कुछ दूसरे तरीके का मेथड अप्लाई कर सकते हैं जो कि इलेक्ट्रोकेमिकल मेथड होगा, जिसके थ्रू हम इस तरीके के जो बरीड ऑब्जेक्ट्स हैं उनको भी हम क्या कर सकते हैं, कोरोजन रेजिस्टेंट बना सकते हैं। उससे हम क्या कर सकते हैं, उसमें ताकि उसमें कोई कोरोजन ना हो पाए, तो ये हम कर सकते हैं। तो इसमें जो एक मेथड है वो है Cathodic Protection का और दूसरा मेथड है Anodic Protection का। तो पहले हम जो मेथड देख रहे हैं उसको हम Cathodic Protection मेथड देखेंगे कि अगर कोई इस तरीके का मटेरियल है जिसकी पहुंच हमसे बार बार नहीं है तो उसको हम कैसे कैथोडिकली प्रोटेक्ट कर सकते हैं। अब जो Cathodic Protection है उसके लिए देखिए क्या जरूरी है। एक तो Cathodic Protection के लिए ये जरूरी है कि वहां पर इलेक्ट्रोलाइट होना जरूरी है, कोई ना कोई इलेक्ट्रोलाइट हो। इलेक्ट्रोलाइट क्या होगा सॉइल के अंदर, जो कंडक्टिंग मटेरियल होगा वहां पर सॉइल सॉइल सॉल्यूशन होगा, उस सॉइल सॉल्यूशन में जो जो सॉइल सॉल्यूशन होगा that will act as an electrolyte, और उसमें कई सारे कैटायंस और एनायंस भी होंगे, तो वो एक तरीके का इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूशन है। तो Cathodic Protection के लिए एक इंपॉर्टेंट जो रिक्वायरमेंट है that is electrolyte. दूसरा आप देखिए जो यहाँ पर जो Cathodic Protection है हम किसका करते हैं, जनरली अंडरग्राउंड मेटल प्रोटेक्शन हम कर सकते हैं। ओके, सो Cathodic Protection हम कैसे कर सकते हैं, Cathodic Protection के लिए और क्या क्या रिक्वायरमेंट है पहले उन्हें देखें। अगर हम किसी भी इलेक्ट्रोकेमिकल सेल को देखें तो क्या होता है, वहां एक एनोड होता है और एक कैथोड होता है। एनोड पर क्या होती है, ऑक्सीडेशन की रिएक्शन, और जब एनोड पर ऑक्सीडेशन की रिएक्शन होगी तो वहां पर क्या होगा, इलेक्ट्रॉन निकलेंगे। इलेक्ट्रॉन जो निकलेंगे वो कहां चले जाएंगे, कैथोड पर, क्योंकि कैथोड पर क्या होता है, रिडक्शन, और वहां पर जो इलेक्ट्रोड होता है वो इलेक्ट्रॉन ले लेता है। इसका मतलब इलेक्ट्रॉन का जो फ्लो है वो एनोड से कैथोड की ओर हो रहा है। और हम सर्किट के बाहर देखें तो जस्ट इसकी अपोजिट डायरेक्शन में जो होगा, देखिए इलेक्ट्रॉन का फ्लो अगर देखें तो ऐसे होगा, ये ऐसे इलेक्ट्रॉन का फ्लो एनोड से हो रहा है तो ये इस तरीके से होगा, और जो करंट का फ्लो है वो कैसे हो जाएगा, जो करंट का फ्लो है वो होगा कहां से कहां होता है, नेगेटिव से पॉजिटिव की ओर। तो देखिए करंट का फ्लो कहां से कहां होगा, करंट का फ्लो होगा फ्लो होगा एनोड से कैथोड की ओर। अगर हम आउटर सर्किट में देखें तो ये कहां से, एनोड से कैथोड की ओर। तो एनोड जो है वो इलेक्ट्रॉन दे रहा है कैथोड को, और करंट का फ्लो कहां है, कैथोड की ओर को। तो कुछ कंडीशंस हम देखें Cathodic Protection के लिए क्या जरूरी है।
नंबर वन कंडीशन है कि Cathodic Protection के लिए मेटल जिसको प्रोटेक्ट करना है that should be a cathode. जिस मेटल को प्रोटेक्ट करना है उसको हम क्या बनाएँगे, कैथोड, क्योंकि एनोड जो है उसका कोरोजन होता है, एनोड पर ऑक्सीडेशन होता है, ऑक्सीडेशन का मतलब कोरोजन यहां पर। तो इसलिए मेटल को क्या बनाना है, जिसको प्रोटेक्ट करना है उसको क्या बनाना है, कैथोड बनाना है। दूसरा पॉइंट देखिए, अगर कैथोड जो है वो क्या होगा, वो मेटल होगा जिसे प्रोटेक्ट करना है, तो करंट कहां से कहां होनी चाहिए, करंट का फ्लो होना चाहिए टुवर्ड्स कैथोड। इससे पहले हमने देखा जो करंट का फ्लो होता है जनरली वो भी कहां को होता है, कैथोड की ओर होता है। तो इसलिए जो है करंट का फ्लो कहां होना चाहिए, कैथोड की ओर होना चाहिए। और तीसरा पॉइंट देखिए, electron should enter in the metal to be protected. ये भी हमने इससे पहले बताया, इलेक्ट्रॉन कहां एंटर करना चाहिए, इलेक्ट्रॉन एंटर करना चाहिए कैथोड की ओर। कैथोड की ओर वो मेटल जिसे हमने प्रोटेक्ट करना है, तो इलेक्ट्रॉन का फ्लो कहां होना है, कैथोड की ओर। करंट का फ्लो कहां की ओर होना है, कैथोड की ओर। तो ये जो, जो फ्लो है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन कैथोड एक्सेप्ट करता है, इसलिए वो रिडक, इसलिए वहां पर क्या होता है, रिडक्शन होता है, वो कैथोड है। और जो करंट का फ्लो होता है वो कहां की ओर होता है, वो होता है कैथोड की ओर। तो इलेक्ट जो करंट है वो किस ओर होनी चाहिए, कैथोड की ओर। Okay, therefore for cathodic protection current should leave the metal where the corrosion will takes place. इसलिए करो, जो करंट है वो वहां से जानी चाहिए जहां पर मेटल का कोरोजन हो रहा है, मतलब एनोड। सो एनोड से तो करंट को जाना है और कैथोड पर करंट को आना है। तो ये होता है Cathodic Protection. तो कैथोड पर करंट आएगी और एनोड से करंट चली जाएगी। तो इस तरीके से पूरा सर्किट होगा और ये Cathodic Protection के लिए रिक्वायरमेंट है। अब जो Cathodic Protection होता है ये दो तरीके का होता है। मैंने आपको एक तरीका बताया था इससे पहले, यहां पर मैं आपको दो, दो तरीके बताने वाली हूं, दो टाइप्स होंगे Cathodic Protection के लिए। तो वहां जो हमने डिस्कस किया था इससे पहले वाले लेक्चर में वो था sacrificial anode. Cathodic protection through sacrificial anode. जो एनोड है वो त्याग करेगा, सेक्रीफाइस करेगा, क्योंकि एनोड कोई और होगा।
अब अगर हम दूसरा मेथड देखें तो वो है Impressive Current Cathodic Protection. जो Impressive Current Cathodic Protection होगा उसमें हमें बाहर से क्या देना पड़ेगा, करंट देनी पड़ेगी, बाहर से करंट देनी पड़ेगी, तो वो कहलाती है Impressive Current Cathodic Protection. तो एक बार हम फिर से पहले इसको डिस्कस करते हैं Sacrificial Anodic Cathodic Protection को। So let us talk about sacrificial anode. So this is type of cathodic protection. एक तरीके का Cathodic Protection है जहां पर हम Sacrificial Anode यानी हम जो मटेरियल है जिसको प्रोटेक्ट करना है उसको बनाएंगे कैथोड, और जो दूसरा कोई मेटल होगा उसको बनाएंगे anode. So this is the setup for sacrificial anode. ये एक ऐसा सेटअप है जहां पर ये एक पाइपलाइन है, ये पाइपलाइन एक कोई टैंक हो सकता है नीचे, तो ये जो पाइपलाइन है ये अर्थ के नीचे बरीड है, अर्थ के नीचे रखा गया, पाइपलाइन जा, जा रही है। अब इस पाइपलाइन को हमें कोरोजन से बचाना है। इसको कोरोजन से बचाने के लिए हम इस पर कोटिंग कर दें, लेकिन कोटिंग करने के बाद हो सकता है कि हमें बार बार मॉनिटर इसको करना पड़े, कोटिंग निकल जाए क्योंकि अंदर तो एनवायरनमेंट ऐसा है जो कि कोटिंग को निकाल सकता है, तो उसको बार बार मॉनिटर करने के बजाय हम उसको क्या करें, उसको Cathodic Protection दे दें। तो इसको हम कैसे करते हैं, इस पाइपलाइन को कनेक्ट कर देंगे एक ऐसे मेटल के साथ जिसका रिडक्शन पोटेंशियल मोर नेगेटिव होगा as compare to this steel. So as we know that reduction potential of zinc is minus 0.76 volt, while reduction potential of iron is minus 0.44 volt. So it has more negative reduction potential as compared to this. So if, अगर इसका रिडक्शन पोटेंशियल माइनस में है तो ये अच्छा यहां पर क्या होगा, ऑक्सीडेशन होगा, यहां पर ऑक्सीडेशन ज्यादा होगा क्योंकि ये इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज में ऊपर है। इसका रिडक्शन पोटेंशियल कम है, इसका रिडक्शन पोटेंशियल ज्यादा है। तो आप बताइए रिडक्शन कहां पर होगा? तो रिडक्शन कहां पर होगा? जहां पर रिडक्शन पोटेंशियल ज्यादा होगा। रिडक्शन पोटेंशियल कहां ज्यादा है?
जहां पर हमारी पाइपलाइन है। तो यहां पर रिडक्शन होगा और यहां पर क्या होगा, ऑक्सीडेशन होगा। और ऑक्सीडेशन का मतलब क्या होता है, कोरोजन। ऑक्सीडेशन जहां पर भी होगा वो मेटल मेटल आयन में कन्वर्ट होगा, सॉल्युबलाइज हो जाएगा, धीरे धीरे ये सॉल्युबलाइज होगा, जबकि ये सॉल्युबलाइज नहीं होगा। तो कोरोजन किसका होगा, इनका होगा, इसका कोरोजन बच जाएगा। तो इसका मतलब है कि ये जो मेटल्स हैं ये सेक्रीफाइस कर रहे हैं, इनकी कॉस्ट पर हम इसको बचा रहे हैं। तो this is sacrificial anode. बहुत सिंपल इसका सेटअप होता है। और अगर हम एक और तरीके का देखें कि हमारी रीच में अगर बहुत ऊपर कोई टैंक रखा है पानी का, तो वो भी हमारी रीच में बार बार नहीं होता है कि हम बार बार उसको जो है वो चेक कर सकें। तो उसको भी प्रोटेक्ट करने के लिए हम सेक्रीफिशियल किसका यूज करते हैं, एनोड का। अब यहां पर देखिए ये है एनोड, तो anode will release the electrons. Anode ने इलेक्ट्रॉन रिलीज किया, कहां चले गए, कैथोड पर। Cathode will collect these electrons. Cathode क्या कर रहा है, इनको कलेक्ट कर रहा है। यहां से इलेक्ट्रॉन रिलीज होंगे या यहां कलेक्ट होंगे, इसलिए कैथोड है, क्योंकि यहां पर इलेक्ट्रॉन कलेक्ट हो रहे हैं। दूसरा आप देखेंगे यहां करंट कैसे पास होगी, करंट कहां से कहां पास होगी, अगर हम अंदर देखें यहां इनर साइड, तो करंट पास होगी एनोड से कैथोड की ओर। तो it is following both the conditions, electron भी यहां जा रहे हैं और करंट भी यहां जा रहा है कैथोड की ओर, और जो करंट है वो एनोड से दूर जा रहा है, कोरोडिंग मेटल। कोरोडिंग मेटल से करंट तो होगी दूर, और करंट किस किसकी ओर जाएगी, कैथोड की ओर, और इलेक्ट्रॉन किसकी ओर जाएंगे, कैथोड की ओर। तब क्या हो सकता है, आसानी से Cathodic Protection हो सकता है, क्योंकि जहां से करंट जा रही है कोरोजन कहां होगा, यहां पर होगा, क्योंकि यहां पर ऑक्सीडेशन हो रहा है। तो एक सेटअप ये है, हम दूसरा सेटअप और लेके चलते हैं, एक पानी का टैंक लेके। अब देखिए दूसरा सेटअप है जिसमें ये स्टील का एक, आप मान लीजिए एक पानी का टैंक है और यहाँ पर इसके अंदर पानी भरा हुआ है। अब ये ये बरीड नहीं है, बल्कि ये टैंक ऊपर कहीं है और उस टैंक के अंदर पानी भरा है। अब क्योंकि ये पानी की वजह से ये जो आयरन है it may corrode, जबकि इसमें अगर हम पेंट भी करें या कोई कोटिंग कर दें तब भी इसका कोरोजन हो सकता है, क्योंकि यहाँ पर क्या है, पानी है। तो इसका कोरोजन से बचाने के लिए हम क्या कर रहे हैं, इसमें एक रॉड डाल दें। किसकी रॉड डाल दें, या तो मैग्नीशियम की हो या जिंक की हो या एल्यूमिनियम की हो। तो अगर हम ये रॉड डाल देंगे तो क्या हो जाएगा, ये तो इलेक्ट्रोलाइट हो गया, इसकी वजह से ये दोनों कॉन्टेक्ट में आ जाएंगे, एक इलेक्ट्रोड ये हो जाएगा, एक इलेक्ट्रोड ये हो जाएगा। अब ये जो है इस इलेक्ट्रोड का जो इलेक्ट्रोड पोटेंशियल है वो माइनस में है, इस इलेक्ट्रोड का इलेक्ट्रोड पोटेंशियल इससे कम माइनस में, तो रिडक्शन कहाँ होगा, यहां पर होगा। ई मोर, जहां पर जहां पर ज्यादा जो रिडक्शन पोटेंशियल होगा वो कैथोड होगा, it will act as cathode and it will act as anode. तो करेंट कहां से कहां जाएगी, यहां से यहां करंट पास होगी।
तो करंट यहाँ से यहाँ पास होगी तो यहाँ पर क्या होगा, कोरोजन। जिस जगह से करंट पास होगी वहाँ पर इसका कोरोजन होगा। जो हमने एक ऐसा मेटल लिया है जो ज्यादा रिएक्टिव है in comparison to this iron, so it is more reactive, so it will act as anode. अब देखिए कि कहाँ पर Sacrificial Anode वाला Cathodic Protection यूज करना है, सब जगह नहीं कर पाएँगे हम, कहाँ पर हमें यूज करना है तो उसके लिए कुछ कंडीशंस है, कहाँ पर यूज करेंगे। The potential difference between anode and cathode material should be sufficient. Potential difference sufficient होना चाहिए। जैसे अभी हमने देखा कि एक मेटल जो एनोड की तरह एक्ट कर रहा था उसका पोटेंशियल जो है वो अगर, अ, माइनस टू पॉइंट एट सेवन है, जैसे मैग्नीशियम है, और उसको हमने आयरन के साथ जोड़ा जिसका माइनस पॉइंट फोर फोर वोल्ट है, तो ये दोनों के बीच में जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो काफी है, जिससे कि एक इलेक्ट्रोकेमिकल सेल बन पाए और जो करंट का डायरेक्शन है वो कहाँ हो पाए, कैथोड की ओर हो पाए। तो इस केस में हम क्या कर सकते हैं, Cathodic Protection कर सकते हैं थ्रू Sacrificial Anode. दूसरा क्या कंडीशन है देखिए, पावर सप्लाई की जरूरत नहीं है कोई भी। जहाँ पर पावर सप्लाई नहीं है, जैसे बहुत रिमोट एरियाज हैं जहाँ पावर सप्लाई नहीं जा सकती, वहाँ पर हम Sacrificial Anode को यूज कर सकते हैं। अब यहाँ पर हम देखें जिंक एंड मैग्नीशियम तो अच्छे एनोड्स की तरह एक्ट करते हैं। एल्यूमिनियम जनरली बहुत अच्छा एनोड यहाँ पर नहीं है क्योंकि एक पैसिव मेटल होता है। समय के साथ एल्यूमिनियम के चारों ओर ऑक्साइड की लेयर हो जाती है, बन जाती है, और उस ऑक्साइड के लेयर की बनने की वजह से वो कैथोड की तरह काम करने लगता है कुछ समय बाद। तो तब क्या होने लगेगा, मेटल का कोरोजन होने लगेगा। तो कोशिश ये रहेगी कि जो एनोड है वो जिंक और मैग्नीशियम यूज हो, और अगर इस तरीके के हम जो मेटल है उनको अगर एनोड की तरह यूज करना है तो पहले ही उनको प्रोटेक्ट कर लें, ठीक है। तो इसको हम जनरली कम यूज करते हैं, जिंक और मैग्नीशियम को ज्यादा यूज करते हैं क्योंकि ये कुछ समय तक सही काम करता है और कुछ समय के बाद इसके चारों ओर ऑक्साइड की लेयर जमने लगती है। जनरली जो भी हम मेटल को एनोड की तरह यूज करते हैं वो एनोड को चारों ओर से कवर करते हैं। किससे कवर करते हैं? जिप्सम, कोक, NaCl, जैसे NaCl है, Na2SO4 भी समटाइम्स यूज होता है। एल्यूमिनियम के लिए NaCl use करते हैं और कुछ दूसरे मेटल्स के लिए सोडियम सल्फेट भी यूज कर सकते हैं। तो ये जो कॉम्बिनेशन है इसको कहते हैं ब्लैक बैकफिल।
इसको क्या कहते हैं? बैकफिल। तो ये जो बैकफिल होता है ये अभी आप देखेंगे, एक्चुअली ये यूनिफॉर्म कोरोजन करता है एनोड का। ये करना जरूरी है। क्यों जरूरी है अभी हम नेक्स्ट कुछ स्टेप्स के बाद देखेंगे। तो इसलिए अगर हमने ये किया है तो हमारा एनोड भी काफी समय चलेगा, क्योंकि एनोड क्या हो रहा है, उसका कोरोजन हो रहा है, उसको भी बचाना है काफी समय के लिए ताकि हमारा जो कैथोड है उसका प्रोटेक्शन हो सके। तो इस एनोड के चारों ओर क्या लगा देंगे, बैकफिल की ये लेयर लगा देंगे, और इस लेयर के बाद ही हम फिर इस एनोड को एनोड की तरह यूज करेंगे। ये देखिए जो सेटअप है वो इस तरीके का होना चाहिए कि ये जो एनोड है इसके चारों ओर बैकफिल होनी चाहिए। ये सेटअप ऐसा नहीं होना चाहिए कि एनोड के ओर चारों ओर जो है वो क्या हो, बैकफिल ना हो। इसके चारों ओर बैकफिल होनी चाहिए सो that कुछ ज्यादा समय के लिए एनोड जो है वो यूनिफॉर्म कोरोजन उसका हो और ज्यादा समय के लिए इस कैथोड का प्रोटेक्शन हो पाए। एक्चुअली जब हम this Sacrificial Anode को यूज करें तो हम वहां पर करें जहां पर शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए हमें प्रोटेक्शन चाहिए। अगर लॉन्ग ड्यूरेशन के लिए Sacrificial Anode करना है तो फिर बार बार एनोड की मॉनिटरिंग करनी पड़ेगी और एनोड बदलने भी पड़ सकते हैं, क्योंकि एनोड का कोरोजन हो रहा है। अगर एनोड का पूरा कोरोजन, एनोड पूरा खत्म हो जाए तो फिर किसका कोरोजन होना शुरू होगा, कैथोड का। इसलिए लॉन्ग ड्यूरेशन में एनोड्स की मॉनिटरिंग करनी पड़ती है ताकि वो एनोड बना रहे और वो कैथोड का प्रोटेक्शन कोरोजन से करता रहे। तो जहां पर कम ड्यूरेशन के लिए चाहिए या हम जहां पर एनोड का मॉनिटरिंग कर सकें वहां पर हम इस मेथड को यूज कर पाएंगे। Second method of cathodic protection is impressed current cathodic protection, ICCP, impressed current cathode protection. Okay, तो इस इम्प्रेस्ड Cathode Protection थ्योरी को जानने के लिए, इम्प्रेस्ड करंट Cathode Protection को जानने के लिए हमें थोड़ा सा जानकारी लेनी पड़ेगी मिक्स्ड पोटेंशियल थ्योरी की। तो मैं आपको थोड़ा सा समझाऊंगी कि इसके थ्रू हम कैसे इम्प्रेस्ड करंट Cathodic Protection को यूज करते हैं। अब ये देखिए, यहां पर हमने कर्व खींचे हैं in between E, this is electrode potential, reversible electrode electrode potential versus current density का log, log of current density. So this is the curve between electrode potential and current density log, logarithm of current density.
These two red lines, ये दो रेड लाइन है, देखिए एक रेड लाइन ये है और एक रेड लाइन ये है। तो ये जो रेड लाइन है ये क्या है? Anodic polarisation line, anodic polarisation line. और ये जो लाइन है ये है Cathodic पोलराइजेशन लाइन। तो इससे पहले मैं आपको थोड़ा सा समझा दूं कि एनोडिक पोलराइजेशन क्या होता है और Cathodic पोलराइजेशन क्या होता है। एक्चुअली जो सेल का एक, हर एक सेल का एक ईएमएफ होता है, हर एक सेल का जो ईएमएफ होता है उस पर्टिकुलर ईएमएफ पर वो रिडॉक्स रिएक्शन होती है उस सेल की। अगर उस सेल का जो ईएमएफ है वो बढ़ जाए उसके रिवर्स इलेक्ट्रो, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल से, तो वो कहलाता है एनोडिक पोलराइजेशन। और अगर वो उस सेल के इलेक्ट्रोड पोटेंशियल से कम हो जाए तो वो कहलाता है Cathodic पोलराइजेशन। फॉर एग्जाम्पल हमारे पास एक सेल है, वो सेल में हमने क्या लिया हुआ है, एक तो लिया है जिंक और एक लिया है कॉपर, ठीक है। जिंक का जो इलेक्ट्रोड पोटेंशियल है, रिडक्शन पोटेंशियल, वो क्या है, minus point seven six volt. और कॉपर का रिडक्शन पोटेंशियल क्या है, पॉइंट थ्री फोर वोल्ट। तो इस केस में रिडक्शन कहां होगा, कहां पर होगा, कॉपर पर, क्योंकि ये क्या है, E more minus E less. जिसका रिडक्शन पोटेंशियल ज्यादा होगा वहां पर क्या होगा, रिडक्शन। सो ये क्या होगा, कैथोड, और ये क्या होगा, एनोड। अगर हम इसका ई सेल निकालें तो ई सेल क्या होगा, E more minus E less, तो वो क्या होगा, point three four volt minus minus point seven six volt. So it should be around one point one zero volt. So actual में if we add these two, अगर हम इन दोनों को ऐड करें तो कॉपर आएगा राइट साइड में एंड जिंक आएगा लेफ्ट साइड में, क्योंकि कॉपर को बनाने जा रहे हैं हम कैथोड। तो रिडॉक्स पोटेंशियल कितना आया इसका, वन पॉइंट वन जीरो, जो इलेक्ट्रोकेमिकल जो सेल, जिसका सेल का जो इलेक्ट्रोड पोटेंशियल आया वन पॉइंट वन जीरो वोल्ट आया। तो कई बार क्या होता है कि जैसे सेल रिएक्शन चल रही है और वो जो पोटेंशियल है वो इतना नहीं रहता, फिर कुछ समय बाद क्या होता है, it can be greater than this value और it can be less than this value. तो अगर ये जो पोटेंशियल है सेल का, अगर वो उसके जो इक्विलिब्रियम जो उसका इलेक्ट्रोड पोटेंशियल होना चाहिए था, अगर वो उससे ज्यादा है तो यहां पर क्या हो गया, इसका मतलब एनोडिक पोलराइजेशन हो गया, एनोडिक पोलराइजेशन की प्रोसेस हो गई है, ठीक है, एनोडिक पोलराइजेशन।
और अगर ये जो सेल का ईएमएफ है अगर उसके रिवर्सिबल ईएमएफ से कम हो गया तो वहां पर क्या हो गया, Cathodic पोलराइजेशन। तो ये है Cathodic and Anodic Polarization. तो इन Cathodic और एनोडिक पोलराइजेशन को लेते हुए फिर हम एक मिक्स्ड पॉइंट थ्योरी से आपको बताएंगे कि कैसे Cathodic Protection किया जा सकता है। अब देखिए यहां पर आपने देखा ये जो लाइन है ये एनोडिक प्रोटेक्शन पोलराइजेशन की है और ये जो लाइन है ये Cathodic पोलराइजेशन की है। यहां पर मैंने आपको दिखाई है ये ऑक्सीडेशन की रिएक्शन, क्योंकि ये एनोडिक रिएक्शन शो कर रहा है, एनोडिक पोलराइजेशन है। यहां पर Cathodic रिएक्शन ये दिखाई गई वाली लाइन, और यहां पर ये जो पॉइंट है ये इसका रिवर्सिबल इलेक्ट्रोड पोटेंशियल है। ओके, ये, ये क्या है, इसकी करंट डेंसिटी होगी उस समय जिस समय इसका रिवर्सिबल इलेक्ट्रोड पोटेंशियल क्या होगा, ई जीरो। ये क्या है, ये पॉइंट क्या है इसका, ई कोरोजन। यहां पर पोटेंशियल मेंटेन्ड रहेगा और कोरोजन होगा जब किसका, मेटल का, ये ई कोरोजन है। ओके, अब हम देखें ये जो Cathodic पोलराइजेशन है, देखिए ये करंट है और ये पोटेंशियल है। ये यहां पर जो करंट हमने दिखाई है वो है आईसी, Cathodic करंट, और यहाँ ये जो करंट हम इसके करस्पॉन्डेंस दिखाएंगे वो है आईए, ये है एनोडिक करंट। तो अब आप ये देखिए, अगर हम सेल को क्या प्रोवाइड करें, कुछ करंट प्रोवाइड करें, कौन सी करंट प्रोवाइड करें, अगर हम उसको Cathodic करंट प्रोवाइड करें, Cathodic करंट अगर हम बढ़ाएं किसी सेल में, अगर हम Cathodic करंट को बढ़ाएं तो कहां बढ़ेगी, देखिए नीचे यहां को जा रहे हैं तो Cathodic करंट बढ़ रही है। तो Cathodic करंट को अगर हम ऐसे बढ़ाएं, मान लीजिए हमने यहां तक बढ़ा दी आईसी तक, तो एनोडिक करंट क्या होगी, देखिए डिक्रीज होगी, एनोडिक करंट डिक्रीज हो रही इधर, देखिए एनोडिक करंट will decrease. हमने क्या बढ़ाया, Cathodic करंट। या तो हम Cathodic करंट को बढ़ाएं या फिर हम एनोडिक करंट को कम करें। तो अगर हम Cathodic करंट को बढ़ाएंगे तो एनोडिक करंट क्या होगी, डिक्रीज होगी। और अगर हम इस पॉइंट पे देखें, मान लीजिए यहां पर एनोडिक करंट आईए है और यहां पर Cathodic करंट आईसी, अगर हम इन दोनों को मिलाएं, यहां से अगर हम Cathodic करंट बढ़ाना शुरू करें तो आप देखिए ये क्या होगा, कैथोलिक, Cathodic पोलराइजेशन होगा, इसका Cathodic पोलराइजेशन होना शुरू हो जाएगा।
ओके, और इस डिफरेंस को हम क्या कहेंगे, IC, IC minus IA is the applied current. जो करंट हम अप्लाई करेंगे वो क्या होगी, आईसी माइनस आई, ये पॉजिटिव है जो करंट है ये, और ये क्या है, नेगेटिव करंट है। तो ये मतलब नेगेटिव, ये क्या हमने बढ़ाई है, जो Cathodic करंट है वो बढ़ाई है या फिर जो एनोडिक करंट है उसको कम करें। तो यहाँ पर एक किसी भी पॉइंट पर हम देख सकते हैं ये जो डिफरेंस होगा, ये डिफरेंस क्या होगा, अप्लाइड करंट। तो देखिए अगर हम यहाँ पर हों, अगर हमने इतनी सी Cathodic करंट बढ़ाई हो तो इतना हमें जो, जो हमें करंट है वो इतनी सप्लाई करनी पड़ेगी। अगर हम यहाँ पर हों तो हमें इतनी करंट सप्लाई करनी पड़ेगी, क्योंकि ये और ये जो डिफरेंस है वो अप्लाइड करंट है। जैसे जैसे हम नीचे जाएँगे, अगर हम Cathodic करंट यहाँ तक ले जाएँ तो फिर हमें इतनी ज्यादा क्या अप्लाई करनी पड़ेगी, करंट बाहर से, ताकि क्या हो पाए, Cathodic पोलराइजेशन हो पाए। हम जैसे जैसे Cathodic करंट बढ़ा रहे हैं एनोडिक करंट डिक्रीज होगी, और जो इन दोनों के बीच का डिफरेंस है वो अप्लाइड करंट है। और अप्लाइड करंट आप देख सकते हैं जैसे जैसे हम Cathodic करंट बढ़ाएँगे अप्लाइड करंट का अमाउंट बढ़ता जाएगा। ओके, इतना समझ में आ गया होगा आपके। तो अप्लाइड करंट बढ़ती जाएगी, यानी हम करंट को बढ़ाते जाएँ बढ़ाते जाएँ तो क्या होगा, Cathodic पोलराइजेशन होगा। देखिए क्या हो रहा है, Cathodic पोलराइजेशन हो रहा है, लेकिन एनोडिक पोलराइजेशन डिक्रीज हो रहा है। ये देखिए आई ए डिक्रीज हो रही है। आई ए क्या बता रही है हमें, अबाउट एनोडिक पोलराइजेशन। आई ए जितनी ज्यादा होगी उतना ज्यादा एनोडिक पोलराइजेशन होगा, और आई ए जितनी कम होगी उतना कम एनोडिक पोलराइजेशन होगा। आईसी जितनी ज्यादा होगी उतनी ज्यादा Cathodic पोलराइजेशन होगा, आईसी जितनी कम होगी उतना कम Cathodic पोलराइजेशन होगा। तो आप देखिए जब जैसे जैसे हमने अप्लाइड वोल्टेज बढ़ाई वैसे वैसे एनोडिक पोलराइजेशन कम हुआ, और एनोडिक पोलराइजेशन अगर कम होगा तो एनोड का डिजोल्यूशन कम होगा, तो रेट ऑफ कोरोजन क्या होगा, डिक्रीज होगा। रेट ऑफ कोरोजन क्या हो जाएगा, डिक्रीज होगा। तो एक्चुअली हम क्या कर रहे हैं, एनोडिक पोलराइजेशन को कम कर रहे हैं by increasing the applied current. Applied current को बढ़ाते जाइए तो क्या हो जाएगा, जो एनोडिक पोलराइजेशन है वो कम होगा। एनोडिक पोलराइजेशन जितना कम होगा उतना कम कोरोजन रेट होगा। कोरोजन रेट इधर बढ़ेगा, इसके ऊपर अगर जाएँगे तो कोरोजन रेट बढ़ेगा, इसके नीचे अगर जाएँगे तो कोरोजन रेट कम होगा। तो जैसे जैसे हम Cathodic करंट को बढ़ाएँगे एनोडिक करंट डिक्रीज होगी, इन दोनों का जो डिफरेंस होगा वो होगा अप्लाइड करंट। तो जैसे जैसे हम नीचे आएंगे तो हम अप्लाइड करंट ज्यादा दे रहे हैं, जितनी ज्यादा हम अप्लाइड करंट देंगे उतना कम क्या होगा, एनोडिक पोलराइजेशन होगा, और उतना ही कम क्या होगा, मेटल किसमें कन्वर्ट होगा, मेटल आयंस में। क्योंकि एनोडिक पोलराइजेशन की वजह से होता क्या है कि जो मेटल है वो उतना ही ज्यादा घुलता है, उतनी ज्यादा वो घुलने लग जाता है। जितना ज्यादा एनोडिक पोलराइजेशन होगा उतना ज्यादा सॉल्युबल होता जाएगा, उतना ज्यादा कोरोजन होगा, और जितना कम एनोडिक पोलराइजेशन होगा उतना कम इसका कोरोजन होगा। और इस पॉइंट पर आकर इतनी हमें करंट देनी पड़ेगी, इसके आगे हम कितनी करंट दे दें कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन अगर हम इतनी करंट दे दें तो ये कंप्लीट प्रोटेक्शन हो जाएगा उस एनोड का। और यहां पर लेकिन ये करना बहुत कठिन काम है, ये कंप्लीट प्रोटेक्शन हम नहीं कर सकते हैं क्योंकि बहुत हाई हमें क्या चाहिए, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बहुत ज्यादा चाहिए, जो हमें जो करंट डेंसिटी है वो बहुत ज्यादा चाहिए, उतनी देना संभव नहीं है। इसलिए जो इलेक्ट्रॉन जो जो करंट की डेंसिटी होती है इसके और इसके बीच में रखते हैं कहीं, जिससे कि कोरोजन से बचा जा सके और anodic polarization will decrease. I think it should be clear to you, आपको कुछ कुछ क्लियर हुआ होगा कि हम Cathodic Protection कैसे करते हैं। हम Cathodic Protection के लिए क्या करें, बाहर से उसको अगर क्या दे दें, करंट दे दें, बाहर से करंट दे रहे हैं, देखिए ये हम Cathodic करंट बढ़ा रहे हैं, एनोडिक करंट को कम कर रहे हैं, तो ये डिफरेंस को हम बढ़ा रहे हैं। जैसे जैसे हम नीचे आ रहे हैं ये डिफरेंस और बढ़ रहा है। ये हम जितना ज्यादा देंगे ये करंट उतना ज्यादा इसका कोरोजन होने से बचेगा। तो हम क्या कर रहे हैं, हम एनोडिक पोलराइजेशन को कम कर रहे हैं और हम क्या कर रहे हैं, रेट ऑफ कोरोजन को कम कर रहे हैं। रेट ऑफ कोरोजन को कैसे कम कर रहे हैं, जब हम इस डिफरेंस को बढ़ा रहे हैं। हम जितनी ज्यादा करंट बाहर से देंगे उतना रेट ऑफ कोरोजन कम होगा। उसको हम एक्सपेरिमेंटली देखेंगे। तो ये जो किसका क्राइटेरिया है, ये क्राइटेरिया है इम्प्रेस्ड करंट Cathodic Protection का, जहां पर हमें बाहर से पावर सप्लाई देनी पड़ेगी, करंट हम बाहर से देंगे तब जाके उस एनोड का प्रोटेक्शन कर पाएंगे, क्योंकि हम एनोडिक पोलराइजेशन को क्या करेंगे, कम करेंगे। एनोडिक पोलराइजेशन की वजह से मेटल का डिजोल्यूशन ज्यादा होता है। जितना एनोडिक पोलराइजेशन होगा उतना ज्यादा डिजोल्यूशन होगा, उतना ज्यादा कोरोजन होगा। जितना कम एनोडिक पोलराइजेशन होगा उतना कम कोरोजन होगा, उतना कम कोरोजन रेट होगा। यहां पर कोरोजन रेट है और इससे नीचे कोरोजन रेट क्या होगा, कम होगा।
ये देखिए, ये है एक सेटअप। किसका सेटअप है? Impressed current cathodic protection का। अब देखिए यहाँ पर ये एक हमने टैंक लिया है, ये पाइप भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, पाइप और टैंक में भी there inside the earth surface. ये बरीड हैं दोनों के दोनों अर्थ के नीचे हैं। अब इसको हमने प्रोटेक्ट करना है, ये स्टील का बना हुआ है। इसको प्रोटेक्ट करने के लिए हमने क्या किया, एक एनोड लिया। ये एनोड किसका बना हुआ होगा? इनएक्टिव मेटल्स का, जैसे प्लेटिनम है, टाइटेनियम है, इस तरीके के इनएक्टिव मेटल्स का ये एनोड बना होगा जो कोई रिएक्शन नहीं करेगा, यानी इसका कोरोजन नहीं होगा, but it can act as anode. ये एनोड की तरह एक्ट कर सकता है, लेकिन इस पर कोई भी क्या नहीं होगा, कोरोजन नहीं होगा। ये एनोड की तरह कैसे एक्ट करेगा? जब हम इसको बाहर से किसी डीसी सोर्स से जोड़ेंगे। ये डीसी सोर्स है, इस डीसी सोर्स का पॉजिटिव पार्ट तो हमने इससे जोड़ दिया और इसका नेगेटिव पार्ट हमने जोड़ दिया उस मेटल से, उस ऑब्जेक्ट से जिस ऑब्जेक्ट को हमें प्रोटेक्ट करना है। ओके, अब हमें एक चीज ये पता है कि ये मेटल का क्या जो कोरोजन है वो नहीं होगा। इस मेटल का क्योंकि कोरोजन नहीं होगा तो ये धीरे धीरे समय के साथ कोरोड नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर कोई रिएक्शन ऐसी नहीं हो रही है। ये एक्ट कर रहा है एनोड की तरह क्योंकि हमने इसको डीसी के पॉजिटिव पार्ट से जोड़ दिया है और इसको जोड़ दिया हम नेगेटिव पार्ट से। जब हमने इसको नेगेटिव पार्ट से जोड़ दिया है तो ये किसकी तरह एक्ट करने लगेगा? कैथोड की तरह। हमने क्या किया, देखिए बाहर से पावर सप्लाई करी, करंट सप्लाई कर दी इसमें बाहर से। जब हमने इसमें बाहर से करंट सप्लाई करी, हमने ये इतनी ज्यादा सप्लाई कर दी है जिससे कि एनोडिक पोलराइजेशन कम हो जाए। ये किसकी तरह एक्ट करने लगेगा? कैथोड की तरह। किसकी तरह एक्ट करेगा? कैथोड की तरह। इससे क्या होगा? एनोडिक पोलराइजेशन बहुत कम होगा क्योंकि हमने बहुत ज्यादा इसमें करंट पास कर दी। किसमें कर दी? देखिए हमने यहाँ एनोड को जोड़ दिया है, किससे? इसके पॉजिटिव पार्ट से, और इसके नेगेटिव पार्ट से जोड़ दिया अपने मेटल को। तो हमने बाहर से फोर्सफुली इसमें करंट पास की। तो जब हमने करंट पास करी तो वो करंट यहाँ आई और यहाँ से करंट कहाँ पास हुई? इस कैथोड में। ये एनोड है, यहाँ कोई रिएक्शन नहीं होगी। अगेन ये कैथोड जो एनोड है इसको हम चारों ओर से किससे लेयर इसकी देनी है? बैकफिल की। ये यहाँ पर होगा, सब जगह ये हमें करना होगा कि ताकि एनोड जो है वो क्या करेगा, देखिए यूनिफॉर्मली ये एक्ट कर पाएगा। यहां से करंट आई, ओके, अब यहाँ से करंट इसमें आई तो कहाँ की ओर आ रही है, कैथोड की ओर। जो करंट है वो कहाँ की ओर आ रही है, कैथोड की ओर, जो कि Cathodic Protection की रिक्वायरमेंट थी कि करंट कहाँ आनी चाहिए, कैथोड की ओर। ओके, तो नंबर वन Cathodic Protection हो जाएगा क्योंकि ये कैथोड है और ये एनोड है। नंबर वन जो करंट है वो कहाँ जा रहा है, एनोड से कैथोड की ओर, तो इसलिए ये क्या है, Cathodic Protection का एक पॉइंट है जो कि ये कर रहा है। लेकिन अब देखिए अगर ये नहीं होता, अगर हम यहाँ पर एक एनोड लगा रहे हैं तो क्या होता, देखिए यहाँ से करंट यहाँ जाएगी तो टाइम लगेगा, यहाँ से यहाँ करंट जाएगी तो टाइम लगेगा। ओके, तो यहाँ तक करंट जाने में टाइम लगेगा, हो सकता है इस पोर्शन का कोरोजन जल्दी होना शुरू हो जाए क्योंकि यहाँ तक करंट जाने में टाइम लग रहा है। उसके लिए क्या किया हमने, यहाँ एक और ऐसा एनोड लगा दिया, उस एनोड को भी क्या किया हमने, बैकफिल उसके चारों ओर उस, तो अब देखिए अब इस साइड से भी करंट आ रही है, इस साइड से भी करंट आ रही है, कि करंट जो है वो कहाँ से कहाँ फ्लो करेगी, नेगेटिव से पॉजिटिव की ओर। तो करंट यहाँ भी फ्लो करेगी और करंट यहाँ भी फ्लो करेगी। अब इसके बाद यहाँ से करंट कहाँ जाएगी, इस एरिया में आराम से चले जाएगी। तो अब अब इसका कंप्लीट प्रोटेक्शन हो सकता है। दूसरा हमें क्या करना है, जहाँ पर ये जॉइंट है, देखिए जहाँ से हमने करंट पास करी, जहाँ से भी हमने तार जॉइंट किए, इसका इंसुलेशन प्रॉपर करना है ताकि इसकी वजह से कोई डिफेक्ट ना हो जाए। ये भी जो है वो अगर इंसुलेटेड नहीं होगा तो यहाँ पर दूसरे तरीके का एनवायरनमेंट क्रिएट हो सकता है। तो इनका प्रॉपर इंसुलेशन होना जरूरी है। एनोड के चारों ओर बैकफिल होगा और एनोड हम कई सारे लगा सकते हैं इसमें, लेकिन वो एनोड कैसे होंगे, they are non reactive, they are noble metal anodes जो कि रिएक्ट नहीं करेंगे। अब मानिए कि अगर हमने इसमें बैकफिल नहीं लगाई होती, ये ये ऐसे ही होता, तो क्या होता कि मान लीजिए अब ये सॉइल एनवायरनमेंट है, अंदर क्या है, सॉइल का एनवायरनमेंट है। यहाँ अब सॉइल में क्या है, cations and anions, electrolytic solutions हैं। तो हो सकता है यहाँ का जो, इस जगह का जो इलेक्ट्रोलिटिक सॉल्यूशन है वो अच्छा इलेक्ट्रोलिटिक सॉल्यूशन हो, कंडक्टेंस उसकी अच्छी हो, और इस जगह पर जो सॉल्यूशन है इस बीच में उसकी कंडक्टेंस अच्छी ना हो, इसकी कंडक्टेंस अच्छी हो। तो क्या होगा, अगर इसकी कंडक्टेंस अच्छी होगी तो ये यहाँ इस जगह से तो फटाफट करंट जाएगी और इस जगह से करंट उतनी अच्छी जल्दी नहीं जाएगी जितनी जल्दी इस एरिया से जाएगी, क्योंकि यहाँ पर कंडक्टिंग मटेरियल अच्छा है। अगर यहाँ पर कंडक्टिंग मटेरियल अच्छा है तो ये वाले पोर्शन से इलेक्ट करंट जो है वो पास होगी फटाफट, और इस पोर्शन से उतनी अच्छी नहीं होगी पास। तो क्या होगा, इस वाली जगह का कोरोजन यहाँ पर तो खैर कोरोजन नहीं होता है। अगर हम किसका केस देखें, जो करंट का जो डिफरेंस है देखिए वो आ जाएगा। तो उससे क्या होगा कि ये एनोड जो है वो करंट पास इक्वली नहीं करेगा, इक्वली नहीं करेगा तो फिर इसका प्रोटेक्शन भी इक्वली नहीं होगा। तो क्या करते हैं, इसके चारों ओर एक लेयर लगा देते हैं जिससे कि ये जो एनोड है ये यूनिफॉर्मली करंट पास करे। और सैक्रिफिशियल के केस में तो आप देखेंगे क्योंकि वो एनोड जो है वो रिएक्ट करने वाला है, तो उस केस में हो सकता है कि इस जगह पर एनोड जल्दी जल्दी रिएक्ट करे और इस जगह पर ना करे, तो ये वाला पोर्शन तो कोरोड हो जाए जल्दी और ये वाला पोर्शन कोरोड ना हो। इसके लिए क्या करते हैं, इसके बाहर से बैकफिल लगाते हैं ताकि जो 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 कोरोजन हो रहा है कहां पर, सैक्रिफिशियल में जो कोरोजन हो रहा है एनोड का, वो क्या हो सके, यूनिफॉर्म हो सके। उसके लिए हम उसके चारों ओर बैकफिल लगाते हैं। और यहां पर बैकफिल क्यों लगा रहे हैं, ताकि करंट जो है वो यूनिफॉर्मली यहां से यहां पास हो सके, यूनिफॉर्मली पास हो सके। ओके, तो आपको अंतर पता चला होगा। Sacrificial Anode में हमने कोई करंट पास नहीं करी थी, यहाँ पे हमें करंट पास करनी, करंट कितनी पास करनी है, जितनी ज्यादा पास कर सके, कितनी पास करनी है उतनी पास करें जिससे कि एनोडिक पोलराइजेशन क्या हो सके, कम हो सके। एनोडिक पोलराइजेशन जितना कम होगा उतना ज्यादा क्या होगा, उतना ज्यादा इसका प्रोटेक्शन होगा, क्योंकि उतना कम कोरोजन होगा। एनोडिक पोटेंशियल, एनोडिक पोलराइजेशन कम होने का मतलब उतना अधिक उसका पोलराइजेशन, उतना अधिक उसका प्रोटेक्शन होना, उसका नहीं घुलना। तो ये मिक्स्ड पोटेंशियल थ्योरी से हम जान सकते हैं। अब इस थ्योरी के कुछ फायदे देखें और क्या उसके नुकसान है वो हम देखेंगे। अगर हम इस थ्योरी के नुकसान देखें तो एक नुकसान तो यह है कि ये कॉस्टली कॉस्टली पड़ेगा। जो cathodic protection through impressed current cathodic protection जो है वो कॉस्टली होगा, क्योंकि एक तो इसमें सेटअप चाहिए हमें पूरा, इसमें हमें इलेक्ट्रिक करंट भी पास करनी है, बिजली भी खर्च होगी, और इलेक्ट जो जो एनोड है वो भी बड़ा महंगा है। देखिए प्लेटिनम है या या कोई नॉन रिएक्टिव मेटल्स हैं तो वो तो महंगे होते हैं, तो वो कॉस्टली पड़ता है। लेकिन इसका फायदा क्या होगा कि जो एनोड है it can function for a longer time, ये लंबे समय तक काम करेगा। क्यों? क्योंकि एनोड जो है वो रिएक्ट नहीं कर रहा, नॉन रिएक्टिव है, ये नोबल मेटल्स हैं, तो वो खुद तो रिएक्ट नहीं करेगा, लेकिन करंट पास करने का काम करेगा किसमें, कैथोड में। तो इसलिए वो खुद रिएक्ट नहीं करेगा, तो लंबे समय तक ये प्रोटेक्शन चलेगा, बार बार हमें इसे मॉनिटर करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। लॉन्गर प्रोटेक्शन है।
Does not require monitoring of anodic material. Anodic material को चेक करने की जरूरत नहीं है कि उसका कोरोजन तो नहीं हो गया, क्योंकि एनोडिक मटेरियल का तो कोरोजन होगा नहीं, वो तो नोबल मेटल है, इसलिए ये डिफरेंस है इसमें और Sacrificial Anode में। और यहाँ पर करंट जो है वो एडजस्ट की जा सकती है अकॉर्डिंगली, वो हम क्योंकि हमारे पास सेटअप है पूरा तो हम उसके अकॉर्डिंग उसकी करंट को एडजस्ट कर सकते हैं। एक इसका जो नुकसान है वो है स्ट्रे करंट कोरोजन। कभी-कभी ये जो, जो, जो इम्प्रेस्ड करंट, जो Cathodic Protection है वो स्ट्रे करंट कोरोजन कर देता है। कभी इसके नजदीक में कोई दूसरा अगर ऐसा सेटअप है, कोई मान लीजिए हम एक पाइपलाइन को प्रोटेक्ट कर रहे हैं, उसके बगल में किसी और दूसरी इंडस्ट्री ने कोई दूसरी पाइपलाइन डाली है, तो कई बार क्या होता है इस करंट की वजह से वो जो मैटर है वो भी क्या हो जाता है, उस पर भी कोरोजन आ जाता है, वो कोरोड होता है और हमारा वाला मेटल बच जाता है। तो वो स्ट्रे करंट कोरोजन होता है, उसको हम डिटेल में नहीं ले रहे हैं क्योंकि ये बहुत डिटेल्ड स्टडी आपके बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है आपके लिए, इसलिए बस हम इतना जान लें कि स्ट्रे करंट कोरोजन जो है वो क्या करता है कि अगर हम जो इम्प्रेस्ड करंट Cathodic Protection कर रहे हैं तो अगर कोई दूसरी पाइपलाइन वहां पर है और वो उस एनोड से करंट ले सकती है और उस एनोड से करंट लेकर वो खुद कोरोड हो जा सकती है, तो दूस-, हमारी जो प्रोटेक्शन है हमारा तो प्रोटेक्ट हो गया, लेकिन दूसरे का जो, जो मेटल था वो, वो प्रोटेक्ट नहीं हो सकता है, पाइपलाइन में क्या आ जाए, लीकेज आ जाए, तो उस लीकेज की वजह ये स्ट्रे करंट हो सकती है और वो करंट जो हमने पास करी थी उस करंट की वजह से दूसरे मटेरियल में लीकेज हो सकती है। अब देखिए, अब हमें पढ़ना है Anodic Protection के बारे में। तो Anodic Protection को जब हम पढ़ेंगे तो Anodic Protection स्पेशली किसका कर सकते हैं हम? Anodic Protection करते हैं एक्टिव पैसिव मेटल का। जनरली पैसिव मेटल का हम जब प्रोटेक्शन करते हैं तो वो Anodic Protection के थ्रू करते हैं, और जब एक्टिव मेटल का प्रोटेक्शन करते हैं तो वो Cathodic Protection के थ्रू करते हैं। ये एक डिफरेंस और है। क्या डिफरेंस है? जब एक्टिव मेटल को हम प्रोटेक्ट करना चाहेंगे तो Cathodic Protection से करेंगे, और जब पैसिव मेटल को प्रोटेक्ट करना चाहेंगे तो हम करेंगे उसको Anodic Protection मेथड से। Anodic Protection को करने के लिए उससे पहले हमें फिर से कहाँ जाना पड़ेगा, इस मिक्स्ड पोटेंशियल थ्योरी में जाना होगा। और अगेन हम यहां से देखें, देखिए ये जो ग्राफ है, ये जो लाइंस हैं ये फॉर एक्टिव मेटल्स हैं। यहां से यहां जो हम जा रहे हैं ये एक्टिव मेटल के लिए। जैसे जैसे आई ए बढ़ाएंगे, एनोडिक करंट बढ़ाएंगे, एनोडिक पोलराइजेशन इंक्रीज होगा, और जैसे जैसे आईसी घटाएंगे बढ़ाएंगे, Cathodic Protection decrease, Cathodic Protection क्या होगा, इंक्रीज होगा।
तो ये जो है देखिए, ये केस किसका, एक्टिव मेटल का। लेकिन पैसिव मेटल के लिए क्या होता है, पैसिव मेटल के लिए एक क्रिटिकल वैल्यू होती है एनोडिक करंट की। तो ये एक क्रिटिकल वैल्यू है जिसके बाद आप देखेंगे, इसके बाद अगर एनोडिक करंट बढ़ाएंगे तो आप देख सकते हैं कि ये करंट डेंसिटी कम होगी और इस पोजीशन पर आकर आप देखेंगे ये एक पैसिव जोन में चला जाएगा। यानी जैसे जैसे हम एनोडिक करंट को बढ़ाएंगे पोलराइजेशन बढ़ेगा। हम बाहर से सप्लाई करेंगे, क्या सप्लाई करेंगे, करंट। बाहर से सप्लाई कर बढ़ाते गए बढ़ाते गए एनोडिक करंट को, और जब एनोडिक करंट को हमने बढ़ाया तब तक तो क्या हुआ, एनोडिक पोलराइजेशन बढ़ेगा और तब तक क्या होगा, देखिए कोरोजन भी बढ़ता चला जा रहा है। ये किसके केस में होगा, एक्टिव मेटल। अगर एक्टिव मेटल्स के केस में एनोडिक करंट को बढ़ाएं तो उनका जो ई कोरोजन है देखिए बढ़ गया, रेट ऑफ कोरोजन बढ़ गया, रेट ऑफ कोरोजन बढ़ेगा तो उनका कोरोजन बढ़ता जाएगा। लेकिन अगर पैसिव मेटल को देखें तो वहां पर यहां पर एक ब्रेक लग जाएगा। पैसिव मेटल में यहां तक तो कोरोजन बढ़ेगा, लेकिन कुछ समय के बाद क्या होगा, ये कोरोजन कम हो जाएगा। और हम अगर बहुत कम करंट पास करें, ये इतनी करंट होगी, तो फिर वो पैसिव जोन में चला जाएगा, उसके बाद वो फिर कोरोड नहीं होगा। कुछ समय तक वो मेटल कोरोड होगा, उसके बाद वो मेटल कोरोड नहीं होगा। बहुत कम हमें करंट देनी है, इतनी कम करंट देकर हम क्या कर सकते हैं, उस एनोड को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। अब देखेंगे डिफरेंस Anodic Protection और Cathodic Protection में क्या है। अभी Anodic Protection को देखिए, ये एक्टिव पैसिव मेटल या पैसिव मेटल के लिए होता है, जबकि जो Cathodic Protection है वो किसके लिए है, एक्टिव मेटल्स के लिए। जो Cathodic Protection है वहां पर हमने क्या किया था, जो मेटल जिसे प्रोटेक्ट करना था उसे हमने क्या बना दिया था, कैथोड। लेकिन यहां पर हम क्या करेंगे, एनोड को, जो मेटल को जिसको प्रोटेक्ट करना है उसको एनोड ही रहने देंगे, उसको क्या रहने देंगे, एनोड, उसको चेंज नहीं करेंगे। अब जो एनोड होगा उसको हम प्रोटेक्ट करेंगे, जो हमारा मेटल है जिसे हमें प्रोटेक्ट करना है उसको हम एनोड ही रहने देंगे और उस एनोड को हम प्रोटेक्ट करेंगे। उस एनोड को हम प्रोटेक्ट दो मेथड से कर सकते हैं। एक मेथड तो है potentiostat method, potentiostat method है एक, दो मेथड से हम उसे प्रोटेक्ट कर सकते हैं। एक है Potentiostate मेथड और एक है एनोडाइजिंग। एनोडाइजिंग मेथड हम पहले यूज कर चुके हैं, जहां पर हमने एल्यूमिनियम के चारों ओर पैसिव मेटल है और उस एल्यूमिनियम के चारों ओर हमने क्या बना दी थी कि ऑक्साइड की लेयर बना दी थी, और उस ऑक्साइड की लेयर बनाने के बाद हमने उसको इलेक्ट्रोड, हम उसको यूज कर सकते हैं क्योंकि वो क्या हो गया, प्रोटेक्ट हो गया, चारों ओर से उसमें ऑक्साइड की लेयर आ गई है, वो एनोड की तरह ही एक्ट करेगा।
लेकिन वो क्या है, प्रोटेक्ट हो गया। दूसरा मेथड क्या है, Potentiostate. और Potentiostate में हम किसका फायदा लेंगे, अभी जो हमने मिक्स्ड पोटेंशियल थ्योरी पढ़ी उसका फायदा, क्योंकि हम ये देखेंगे कि अगर हम एनोड को और एनोड बना दें, उसको एनोड ही बना दें, और उसको एनोड बनाने से क्या होगा कि कुछ समय तक हमें उसमें बाहर से करंट देनी होगी, छोटी सी करंट देनी होगी, और उस करंट देने के बाद वो क्या होगा, प्रोटेक्ट हो जाएगा। कुछ समय के बाद वो ऑटोमेटिकली प्रोटेक्ट होगा, क्योंकि उसके चारों ओर क्या बन जाएगी, एक लेयर बन जाएगी ड्यू टू एनोडिक पोलराइजेशन। यहां पर एनोडिक पोलराइजेशन होगा और एक पर्टिकुलर पॉइंट पर आके एनोडिक पोलराइजेशन की वजह से उसके चारों ओर एक लेयर बन जाएगी। सो इस केस में क्या होता है, पैसिव मेटल्स के केस में क्या होता है, जैसे जैसे एनोड, जब हम करंट बढ़ाते हैं, एनोडिक पोटेंशियल एक स्टेज तक तो कोरोजन होता है, after a certain stage corrosion रुक जाता है। किनका रुकता है, जो पैसिव मेटल्स होते हैं। देखिए ये जो Anodic Protection है उसके लिए क्या कंडीशंस है। कंडीशन है कि मेटल पैसिव होना चाहिए, जैसे क्रोमियम है, टाइटेनियम है, नि-, नि-, निकल है, इनका प्रोटेक्शन हम Anodic Protection से करते हैं, या एल्यूमिनियम को भी हम लेते हैं, वो भी पैसिव मेटल, अ, है और उसका प्रोटेक्शन हम एनोडिक पोलराइजेशन के थ्रू कर सकते हैं। ये क्या है, इनिशियल में तो कॉस्टली होता है क्योंकि पूरा सेटअप करना है, इलेक्ट पूरा आपको, अ, इलेक्ट जो करंट पास करने के लिए सेटअप बनाना, इनिशियली तो ये कॉस्टली है, लेकिन बाद में क्या है, ये प्रोटेक्शन अच्छा देता है, इसलिए बाद में इसकी कॉस्ट उतनी मायने नहीं रखती है, बट सेटअप बनाने में इसमें कॉस्ट लगती है। और जो एक और फायदा है, अप्लाइड करंट बहुत कम होती है। आपने देखा जो अप्लाइड करंट है वो कम हो जाती है क्योंकि after a certain, uh, this, uh, anodic current, ये क्या होता है, the rate of corrosion, uh, it, uh, it comes to the passive region. वो कहाँ चला जाता है, पैसिव रीजन। कुछ समय तक तो कोरोजन रेट बढ़ता है, उसके बाद वो पैसिव रीजन में चला जाता है। तो एक शॉर्ट, uh, जो करंट है वो अप्लाई करनी होती है इस मेथड में। ये देखिए ये सेटअप है Anodic, अ, Protection का, और इस Anodic Protection में देखिए क्या कर रहे हैं हम। ये वो एनोड है, मान लीजिए कोई वाटर टैंक है थोड़ी देर के लिए, तो ये वो एनोड है जिस एनोड का हमें प्रोटेक्शन करना है। इसको हमने एनोड ही रहने दिया, इसको कैथोड में नहीं बदला, इसको हमने एनोड रहने दिया। इसके साथ हमें क्या चीजें चाहिए, इसको हमने जोड़ दिया। देखिए ये Potentiostate से ये एक्सटर्नल करंट सप्लाई देगा। फिर इसमें हमने एक ऐड किया है रेफरेंस इलेक्ट्रोड, ये रेफरेंस इलेक्ट्रोड है।
ये रेफरेंस इलेक्ट्रोड भी हमने इस Potentiostate से जोड़ दिया और इनको वोल्टामीटर से जोड़ दिया आपस में। जो एक रेफरेंस इलेक्ट्रोड आया और जो एक हमारा जिसको हम प्रोटेक्ट करना है वो वाला जो मेटल, वहाँ से जो ज्वाइनिंग आई उन दोनों को वोल्टामीटर से जोड़ दिया। ये जो रेफरेंस इलेक्ट्रोड है इसका काम क्या है, ये कांस्टेंट पोटेंशियल प्रोवाइड करता है। ये जो पोटेंशियोमीटर है, Potentiostate है, ये with respect to reference electrode एक कांस्टेंट पोटेंशियल सप्लाई करता है इसको, किसको, जिसको हमें प्रोटेक्ट करना है। अब ये तो है एनोड, कैथोड क्या हो, तो कैथोड के लिए क्या लेंगे, देखिए एक इनर्ट, जैसे प्लेटिनम का इनर्ट मेटल का क्या ले लेंगे, एक कैथोड ले लेंगे और उस कैथोड को भी हम Potentiostate से जोड़ देंगे। तो Potentiostate से तीन, तीन थिंग्स जोड़नी है। एक तो वो मेटल जिसको प्रोटेक्ट करना है उसको जोड़ना है, सारा का सारा जो भी जॉइंट है वहाँ पर जो जॉइंट है वो अच्छी तरीके से सील होना चाहिए, ठीक है। तो एक तो जुड़ा है ये जिसको प्रोटेक्ट करना है, ये एनोड की तरह एक्ट करेगा। एक होगा रेफरेंस इलेक्ट्रोड, रेफरेंस इलेक्ट्रोड जो है उसके रेस्पेक्ट में Potentiostate कांस्टेंट पोटेंशियल देगा। और एक क्योंकि एनोड है तो एक पूरी सेल बनाने के लिए एक कैथोड चाहिए, तो यहाँ पर एक नॉन रिएक्टिव मेटल की क्या करेंगे, कैथोड। अब क्या होगा, जैसे जैसे यहाँ से हम करंट पास करेंगे, करंट हमें बहुत छोटी सी पास करनी है, करंट पास करेंगे तो कुछ समय तक तो इसका क्या होगा, कोरोजन होगा, कुछ समय होगा, लेकिन कुछ समय बाद क्या होगा, इसके चारों ओर एक ऑक्साइड लेयर बन जाएगी जो इसको कोरोजन होने से इसको प्रोटेक्ट करेगी। तो ये जो ऑक्साइड लेयर बन गई, इस ऑक्साइड लेयर के बनने से ये क्या बन जाता है, पैसिव। कुछ समय बाद क्या बन जाएगा, पैसिव। किस तरीके से ऑक्साइड का फॉर्मेशन होता है देखिए, जैसे ही मान लीजिए क्रोमियम है, तो क्रोमियम एनोड की तरह एक्ट कर रहा है, ये वो मेटल है जिसे हमें प्रोटेक्ट करना है, तो क्योंकि ये एनोड की तरह एक्ट कर रहा है तो यहाँ पर क्या होगा, ऑक्सीडेशन। तो ये ऑक्सीडेशन हुआ, ऑक्सीडेशन होता रहा होता रहा, ये क्रोमियम जो है क्रोमियम थ्री प्लस में कन्वर्ट हुआ, कुछ समय तक होता रहा ऐसा। कुछ समय बाद क्या हुआ कि ये जो क्रोमियम है ये ऑक्सीजन से रिएक्ट करके क्या बना देगा, ऑक्साइड बना देगा। और ऑक्साइड कहाँ चला जाएगा, इस मेटल के चारों ओर कलेक्ट हो जाएगा, इसकी लेयर बन जाएगी। तो कुछ समय तक तो इस मेटल का कोरोजन होगा, आफ्टर सम टाइम कोरोजन बंद हो जाएगा और उसके चारों क्या हो जाएगी, प्रोटेक्टेड लेयर। तो हम ये देख सकते हैं कि इसको हमने एनोड रखा है, एनोड ही रहने दिया है, बट उसमें फोर्सफुली कुछ करंट पास किए। उस करंट को पास करने से क्या हुआ कि कुछ समय बाद उसके चारों ओर क्या आ गई, ऑक्साइड की लेयर आ गई। ऐसे ही एनोडाइजेशन पढ़ा था आपने, उसमें तो आपने देखा था कि एल्यूमिनियम के चारों ओर हम क्या करते हैं, ऑक्साइड की लेयर बना देते हैं, तो वो भी क्या है, Anodic Protection है।
तो इस तरीके से आपने देखा कि जो कोरोजन प्रोटेक्शन है इलेक्ट्रोकेमिकल मेथड से हमने देखा, और ये जो इलेक्ट्रोकेमिकल मेथड है ये दो तरीके के मेन थे। एक हम Cathodic Protection कर सकते हैं, एक हम Anodic Protection कर सकते हैं। जो Cathodic Protection है वो दो तरीके से हो सकता है, एक तो हम करंट पास कर सकते हैं फोर्सफुली और दूसरा हम विदाउट करंट पास करें उसे प्रोटेक्ट कर सकते हैं। दोनों केस में क्या होगा कि जो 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 मेटल है हमारा जिसको प्रोटेक्ट करना है वो कैथोड हम उसको बना देंगे, ठीक है। लेकिन ये अलग अलग कंडीशंस चाहिए, जरूरी नहीं है सब जगह पर हम उसको Sacrificial Anode कर पाए, सब जगह पर हम उसको Impressive Current Cathodic Protection दे पाए। तो ये कंडीशंस पर डिपेंड करता है कि कंडीशन कैसी है, उसके अकॉर्डिंग हम उसको प्रोटेक्ट करेंगे। और प्रोटेक्शन डिपेंड करता है, हमने मिक्स्ड पोटेंशियल थ्योरी पढ़ी, उस थ्योरी में हमने देखा कि जैसे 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 हम क्या बढ़ाते हैं, देखिए जो एनोडिक पोटेंशियल है, जो जो एनोडिक करंट है, अगर उसे हम बढ़ाएंगे तो एनोडिक पोलराइजेशन इंक्रीज होगा। एनोडिक पोलराइजेशन इंक्रीज होगा, it means E corrosion पार हो जाएगा, rate of corrosion will increase. So rate of corrosion increase होगा एक्टिव मेटल्स का, ये एक्टिव मेटल्स की बात की हमने। और जो पैसिव मेटल्स होते हैं उनके केस में पर्टिकुलर पॉइंट पर आकर फिर वो कोरोजन रुक जाता है, क्योंकि उनके चारों ओर क्या बन जाती है, ऑक्साइड की लेयर बन जाती है, और उसके बाद वो पैसिव मेटल की तरह काम करने लगते हैं। तो इसलिए हमने Anodic Protection हम किनका करते हैं, पैसिव मेटल्स का, और एक्टिव मेटल्स का क्या करते हैं हम, Cathodic Protection करते हैं। अब अगर हम जो है वो अगर हम Cathodic Protection हमें करंट के थ्रू करना है तो हम क्या करें, करंट ज्यादा पास करें, जितनी ज्यादा पास करेंगे उतनी ज्यादा क्या होगी, जो एनोडिक जो एनोडिक जो करंट है वो क्या होगी, कम होगी। जितनी एनोडिक करंट कम होगी उतना कम क्या होगा, कोरोजन होगा। तो एनोडिक पोलराइजेशन अगर एनोडिक पोलराइजेशन अगर कम करें तो कम कोरोजन होगा। अगर अगर जो एनोडिक पोलराइजेशन को बढ़ा दें तो क्या हो जाएगा, ज्यादा क्या होगा, कोरोजन होगा। और जो ज्यादा कोरोजन होगा तो उससे क्या होगा, जो हम कोरोजन ज्यादा होगा यानी रेट ऑफ कोरोजन बढ़ जाएगा। लेकिन ये एक्टिव मेटल के लिए होता है। पैसिव मेटल्स के लिए क्या होता है कि after a certain I current pass करने के बाद वो पैसिव पोजीशन पर पहुंच जाता है, जो पैसिव मेटल होता है। और जितना ज्यादा Cathodic पोलराइजेशन होगा उतना धीरे धीरे एनोड डिग्रेड होगा, उतना धीरे धीरे क्या होगा, जो जो मेटल है उसका कोरोजन होगा। तो ये जो जो एनोडिक पोलराइजेशन है Cathodic पोलराइजेशन है, इस पर डिपेंड करता है, क्या डिपेंड करता है, कोरोजन रेट। तो जैसे जैसे एनोडिक पोलराइजेशन बढ़ेगा वैसे वैसे कोरोजन बढ़ेगा, किनका किनका बढ़ेगा, वैसे वैसे कोरोजन बढ़ेगा एक्टिव मेटल्स का। और जैसे जैसे एनोडिक पोलराइजेशन बढ़ेगा वैसे वैसे पैसिव मेटल्स का पहले कोरोजन बढ़ेगा, उसके बाद कोरोजन कम हो जाएगा। अगर हम Cathodic पोलराइजेशन देखें तो Cathodic पोलराइजेशन जैसे जैसे बढ़ेगा क्या होगा, कोरोजन कम होगा क्योंकि Cathodic पोलराइजेशन बढ़ रहा है। तो इस तरीके से हम देख सकते हैं कि कैसे हम कोरोजन को बचा सकते हैं थ्रू इलेक्ट्रोकेमिकल मेथड्स। क्योंकि आपके ओर से कुछ क्वेश्चंस आए थे तो मुझे लगा कि ये वाला पोर्शन आपके लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने कोशिश करी कि मैं आपको इसको सिंपल वे में बता पाऊं कि कैसे हम ये जो, जो पोलराइजेशन है उसका यूज कर सकते हैं for protection of the metals through this electrochemical method. So thank you very much.